आज की यह वीडियो B.A 1st year के 1st semester के छात्रों के लिए महासंग्राम होने वाली है, रामबाण होने वाली, जिनका सब्जेक्ट हिंदी है, यानी कि hindi kavya है। क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको जो क्वेश्चन बताने वाला हूं वो आपकी परीक्षा में 70 से 80% इसी वीडियो से प्रश्न आएंगे, 100% श्योर के पास, श्योर के साथ। और यदि आप मेरे द्वारा बताए गए जो दिशा निर्देश हैं और वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो मैं आपको गारंटी फिर से बोला हूं कि मेरे वीडियो से हर बार प्रश्न आते हैं, इस बार भी आएंगे और वही सारे क्वेश्चन और आंसर इस वीडियो में मैंने शामिल किए हैं। बस आपको वीडियो को पूरा देखते रहना है, क्योंकि कुछ इसमें आपको हम बहुत सारी चीज़ें बताने वाले, model paper, most important question, बहुत सारे आपको हम चीज़ें देने वाले हैं, तो लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। प्रूफ यहाँ पर देख लीजिए, मैं आपको प्रीवियस ईयर का मॉडल पेपर भी देने वाला हूँ और कुछ जो क्वेश्चन ऐसे है जो इस बार आपकी परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद है वो भी बताने वाला हूँ, ठीक है, आंसर सहित। तो देख लीजिए, B.A 1st semester है और सब्जेक्ट आपका हिंदी लिटरेचर है, यानी कि hindi kavya का पेपर होने वाला है, ठीक है। और ये सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, आप चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी के छात्र हो, यदि आपकी परीक्षा hindi kavya की है तो। चलिए आते हैं मेन क्वेश्चन पे। ओके, आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे कि आदिकाल के दो ग्रंथों के नाम लिखिए। तो आदिकाल के ग्रंथ कौन-कौन से हैं याद रखेंगे। कॉमन क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन आपके B.A 1st year के 1st semester के लिए तो महत्वपूर्ण है। साथ में आप जब भी एमए करेंगे या फिर कोई अन्य कोर्स करेंगे या फिर आप लोग टीचिंग की तैयारी करेंगे या फिर आप लोग कोई गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करेंगे, कुछ किसी भी चीज़ की तैयारी करेंगे, चाहे आप लोग, अ, कंपटीशन की करें, उसमें सभी के लिए भी ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो दो आदिकाल के प्रमुख ग्रंथ हैं, याद रखेंगे, पृथ्वीराज रासो और जयचंद्र प्रकाश, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन हमेशा रिपीट होता है और इस बार भी आएगा गारंटी के साथ। ये प्रश्न हमेशा हर साल पूछा ही पूछा जाता है और इस बार भी पूछा जाएगा, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हमेशा रिपीटेड होते हैं और ये भी क्वेश्चन उसी टाइप का है जो कि आपके एग्जाम में रिपीट ही होगा। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। इसका उत्तर लिखेंगे, ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि ये प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है कि भक्तिकाल को स्वर्ण युग क्यों कहा जाता है या फिर भक्तिकाल को स्वर्ण युग किस विद्वान ने कहा है। चलिए जानते हैं। तो डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने लिखा है कि जिस युग में कबीर दास जी, जायफी यानी कि मलम, मल, मलिक मोहम्मद जायफी जी, सूर, सूरदास जी, तुलसीदास जैसे सुप्रसिद्ध कवियों एवं महात्माओं की दिव्यवाणी उनके अंतकरणों से निकलकर देश के कोने-कोने में फैली थी, उसी साहित्य के इतिहास में सामान्यतः भक्त युग कहते हैं। ठीक है, इसी साहित्य, अ, के इतिहास में सामान्यतः भक्त युग कहते हैं। निश्चय ही वह हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग होगा। यानी कि जिस युग में, जिस समय में कबीर जायफी जैसे बहुत ही पॉपुलर कवि रहे हैं और जिन्होंने अपनी रचनाओं के माध्यम से, अपनी वाणी के माध्यम से, अपनी कविताओं के माध्यम से कोने-कोने में अपना जो ज्ञान है वो फैलाया है, ठीक है, उस युग को तो हम स्वर्ण युग यानी सोने का युग कह सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार इन्होंने परिभाषा दी है जो कि हाई लेवल की है, एग्जाम में आने की पूरी उम्मीद है, ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि भक्त काल के तीन प्रमुख कवि, तो भक्त काल के तीन प्रमुख कवि हैं कबीरदास जी, जायसी जी और सूरदास जी। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के नजरिए से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो ध्यान से सुनते रहिएगा। और ये प्रश्न आपके अति लघुत्तर में भी आ सकते हैं, लघुत्तर में भी आ सकते हैं, दीर्घ उत्तर में भी आ सकते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे और आपको संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए भी आएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भक्ति काल में भक्ति भावना के कौन से रूप हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप इग्नोर कर सकते हैं, बाकी आप चाहे पढ़ भी सकते हैं, हम तो इसको इग्नोर करेंगे। अगला क्वेश्चन टॉप लेवल का है कि भैया भक्ति काल की प्रमुख काव्य शाखाएं कौन कौन सी हैं, तो नंबर एक शाखा है संत काव्य शाखा, दूसरी है सूफी शाखा, सॉरी सूफी काव्य शाखा, और तीसरी है राम काव्य शाखा, और चौथी है कृष्ण काव्य शाखा। ये पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार रिपीटेड है एग्जाम में, तो इसको ध्यान रखेंगे, इसको तैयार कर लीजिएगा, ओके। देखिए हम आप सब सभी के समस्त क्वेश्चन के अलावा आंसर भी प्रोवाइड किए हैं जो कि आपके एग्जाम में इस बार आने की पूरी उम्मीद है, और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो पिछले सालों में कई बार रिपीटेड हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा ताकि आप अच्छे से अपने एग्जाम को दे पाएँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भक्तकाल की तीन प्रमुख विशेषताएं, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, इसको भी ध्यान रखेंगे। भक्तकाल की पहली विशेषता है भक्ति का प्राधान्य, दूसरा है आदर्श एवं सुधारवादी मानववृत्ति, तीसरा है गुरु की महत्ता, ठीक है। देखिए ज़्यादा हम आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे इस वीडियो में क्योंकि आप सभी की रिसेंटली परीक्षा लगी हुई है, तो इसलिए हम आपको क्वेश्चन और आंसर और मेन टॉप के क्वेश्चन बता दे रहे हैं ताकि आप लोग ध्यान से सुन लीजिए और उसको बाद में आप लोग रिपीट करके रिविजन करके पढ़ते रहिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भक्त काल के चार प्रमुख कवि कौन कौन से हैं, याद रखेंगे। भक्त काल के चार प्रमुख कवि हैं कबीरदास जी, जायसी जी, सूरदास जी, तुलसीदास जी। ये प्रमुख भक्त काल के प्रमुख कवि हैं, हालांकि और भी बहुत सारे हैं लेकिन इतने ही लिख देंगे तो काफी आपको नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निर्गुण भक्ति के दोनों शाखाओं के नाम बताइए। जो निर्गुण भक्ति शाखा होती है उसके दो, दो, दो शाखा होती है, उसके नाम बताना है। तो पहला है निर्गुण भक्ति की ज्ञान मार्गी तथा प्रेम मार्गी, ये दो शाखा हैं, याद रखेंगे निर्गुण भक्त की, ओके। अगला क्वेश्चन है कि सगुण भक्ति की कितनी शाखाएं हैं, तो याद रखेंगे सगुण भक्ति की दो प्रमुख शाखाएं हैं, ठीक है। पहला है राम भक्ति शाखा तथा कृष्ण भक्ति शाखा, याद रखेंगे सगुण भक्ति शाखा की कितनी शाखाएं हैं, ठीक है। सगुण भक्ति शाखा की दो हैं, राम भक्ति और कृष्ण भक्ति, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि दस नंबर की निर्गुण भक्त के दो प्रमुख कवियों के नाम बताइए। निर्गुण काव्य धारा के जो या फिर निर्गुण भक्त के जो काव्य धारा के जो प्रमुख कवि हैं उनके नाम लिखना है निर्गुण के, ठीक है, निर्गुण काव्य धारा के। तो पहले हैं कबीरदास जी, दूसरे हैं जायसी जी, याद रखेंगे ये निर्गुण काव्य धारा के प्रमुख कवि हैं, ठीक है। निर्गुण भक्ति काव्य धारा या फिर निर्गुण काव्य धारा आप कुछ भी कह लीजिए, ठीक है, लेकिन निर्गुण होना चाहिए बस। तो कबीरदास जी, जायसी जी हैं, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन हाई लेवल के आएंगे ही आएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कृष्ण भक्ति शाखा के दो प्रमुख कवि बताइए। तो कृष्ण भक्ति शाखा के दो प्रमुख कवि याद रख कर लीजिएगा, सूरदास जी हैं और नंददास जी हैं। ये क्या है, ये कृष्ण के प्रेमी हो, कृष्ण से संबंधित ये रचनाएं रचते हैं, इसलिए इन्हें कृष्ण भक्ति शाखा के कवि कहा जाता है। और जो राम से संबंधित रचनाएं लिखती हैं, राम को भक्ति मानकर, राम को अपना सब कुछ मानकर, वो राम भक्ति शाखा के कवि हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है कि भैया कृष्ण भक्त काव्य शाखा की चार प्रमुख प्रवृत्तियाँ या फिर चार प्रमुख विशेषताएँ, प्रवृत्तियाँ या फिर विशेषताएँ, तो दोनों का मतलब एक ही होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो पहला है इष्ट देव श्री कृष्ण जी, दूसरा है संग्रह, ठीक है, श्रृंगार के संयोग एवं वियोग का मार्मिक वर्णन किया गया है, ये भी बहुत अच्छा विशेषता है। और तीसरी है दाम्पत्य एवं सखा भाव की भक्ति की गई, यानी कि सखा का मतलब आप लोग समझते हैं भाईचारा या फिर फ्रेंड, दोस्त, ठीक है, उसके बारे में भाव, बहुत ही भाव की भक्ति की तरह इसमें वर्णन किया गया, बहुत ही प्रमुख विशेषता है। और अगला है कृष्ण के बाल जीवन का सजीव झांकी किया गया, यानी कि कृष्ण जी जो बच्चे थे जब एकदम छोटे थे, उनका जीवन है वो कैसे कैसे बड़ा हुआ झांकियों के माध्यम से प्रस्तुत किया गया, बहुत ही प्रमुख विशेषता है ये, हाई लेवल का क्वेश्चन है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, मैंने आपको बता दिया आपके एग्जाम के लिए, आज एग्जाम के लिए ही नहीं, फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के लिए आपके आने वाले हिंदी के अन्य भी अगर आपका कहीं कहीं पर भी पेपर होगा तो उसके लिए भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। और राम भक्त शाखा के दो विशेषताएँ, तो पहली विशेषता है लोक मंगल की कामना, दूसरी है महान आदर्शों की कल्पना। ये क्वेश्चन हाई लेवल का, इस बात को ध्यान रखेंगे, इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। दो विशेषताएँ हो गई। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया राम भक्त शाखा के प्रमुख कवि का क्या नाम है, तो ध्यान रखेंगे इस बात को, राम भक्त की बात हो रही तो राम भक्त की सबसे प्रमुख और सबसे टॉप कवि में से जो एक है उनका नाम है गोस्वामी तुलसीदास, ये ही प्रमुख कवि हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन है कि भक्तकालीन काव्य की रचना किन भाषाओं में हो। जो भक्त काल की जो रचनाएँ हैं, जो भी काव्य हैं, जो भी कविताएँ हैं, उनकी जो रचना है वो किस भाषा में लिखी गई, ये क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है। भक्त काल वाली जो रचनाएँ रची गई, जो पुस्तक लिखी गई हैं, वो किस भाषा में है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। वो सभी जो है वो सधुक्कड़ी भाषा और पंचमेल खिचड़ी, अवधि और ब्रज भाषाओं में है। किसमें है? पंचमेल की खिचड़ी जिसको बोला जाता है, और ब्रज भाषा और अवधि भाषा, ठीक है, ब्रज और अवधि इन भाषाओं में है, ठीक है। भक्तकाल की जितनी भी रचनाएं हैं याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि राम भक्त शाखा के दो प्रमुख कवि गोस्वामी तुलसीदास जी, भूपति जी, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे भूपति जी। और अगला क्वेश्चन है कि कृष्णा सही शाखा के दो प्रमुख कवि के नाम तथा उनकी एक एक रचनाएँ, मतलब कि कृष्ण भक्त शाखा के दो प्रमुख कवि कौन कौन सी हैं और उनकी जो रचनाएँ हैं वो कौन कौन से रची हैं उनके बारे में बताना है। तो भैया प्रथम आपको लिख देना सूरदास जी हैं कृष्ण भक्त शाखा के कवि, और इन्होंने जो रचना रची है उसका नाम है सूरसागर। और जो दूसरे कवि हैं जिनका नाम है नंददास, इन्होंने भंवर गीत रचना रची है, ठीक है। भंवर गीत जो है बहुत ही पॉपुलर हुई है और सूरदास जी की सूरसागर भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई है, तो दोनों बहुत ही हाई लेवल के टॉपिक है और क्वेश्चन भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है भैया कि राम काव्य धारा की रचना किन भाषा में हो, यानी कि जो राम काव्य धारा के कवि हैं उनकी जो भाषा थी वो किस प्रकार की थी, तो इस बात को ध्यान रखेंगे वो अवधी और ब्रज भाषा की थी, ठीक है। अभी आपने कृष्ण काव्य धारा की भाषा जाना था, तो उसमें सधुक्कड़ी भी थी और पंचमेल की खिचड़ी और अवधी और ब्रज भाषा भी थी, लेकिन राम भक्त काव्य धारा में सिर्फ और सिर्फ अवधी और ब्रज भाषा में रचनाएं लिखी गई हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। ओके, अगला कह रहा है कि कृष्ण भक्त शाखा के प्रमुख कवि, ये मैंने आपको ऊपर बता दिया, आप लोग ध्यान दीजिए, ठीक है। और ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। और भक्ति काल की प्रेमा गार्गी, ये भी कभी कभी आता है, हमेशा नहीं आता है। और प्रेमा गार्गी वाला आप ये वाला ध्यान लिखेंगे कि प्रेम मार्गी शाखा की प्रमुख रचनाएं हैं, पद्मावत है, चित्रावती है और मृगावती है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि कौन कौन से। ज्ञानाश्रयी की बात हो रही तो ज्ञानाश्रयी में आ जाएंगे कबीर दास जी, रैदास जी आ जाएंगे, ठीक है, मलूक दास जी आ जाएंगे, दादू दयाल जी आ जाएंगे। हालांकि कई सारे आ जाएंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ आपको चार ज़्यादातर प्रश्न आता है कि भैया चार कवि के नाम लिखिए, तो चार जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है कि भैया हिंदी साहित्य में रीत परंपरा का प्रचलन किस कवि ने किया है, ठीक है। तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हो, कोई इतना खास क्वेश्चन नहीं है। लेकिन अगला बहुत ही महत्वपूर्ण है कि रीत काल के पांच कवियों के नाम लिखेंगे, तो रीत काल के प्रमुख कवि जो केशव दास जी हैं, यही हैं सबसे टॉप लेवल के कवि रीत काल के, ठीक है। दूसरे हैं भूफट जी, ठीक है, तीसरे हैं चिंतामणि जी और चौथे हैं देवदास जी और बिहारी जी भी हैं, ठीक है। तो ये हैं रीत काल के प्रमुख कवि, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया रीत काल के दो रीत ग्रंथों के नाम लिखिए, ठीक है। रीत ग्रंथकारों के नाम, मतलब जिन्होंने ग्रंथ लिखे हैं, ठीक है। तो उसमें केशवदास जी और चिंतामणि जी हैं, ये दो प्रमुख कवि ऐसे हैं जिन्होंने रीत काल में मतलब ग्रंथ की रचना की है, ठीक है, और ये ग्रंथकार भी हैं, ओके। अगला क्वेश्चन है कि रीत काल के प्रतिनिधि कवि कौन से हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। रीत काल के सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर हुए हैं, सबसे ज़्यादा हाईलाइट जो हुए हैं वो बिहारी जी हैं। तो बिहारी जी जो है ना वो रीत काल के प्रमुख कवि हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि रीत मुक्त धारा के दो कवियों के नाम लिखिए, घनानंद, ठीक है, ये इतना महत्वपूर्ण है, इसे आप इग्नोर कर सकते हैं, ओके। प्रश्न प्रस्तुत है कि भैया रीत काल के दो प्रमुख रचनाएं जो हैं उनके नाम लिखना है, ठीक है। इसमें से पहली रचना है रामचंद्रिका और दूसरी है बिहारी सतसई। ये दोनों रचनाएं ना बहुत ही पॉपुलर हैं, बहुत ही हाई लेवल की हैं, ठीक है। यानी कुल मिला के आप कह सकते हैं कि रीत काल की जो प्रमुख यानी कि टॉप लेवल में जो रचनाएं आती हैं उनमें सबसे पहले रामचंद्रिका और बिहारी सतसई, मतलब कि सबसे ऊपर अगर काउंट किया जाए तो सबसे टॉप लेवल पे ये रचनाएं रखी जाएंगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि रीत काल के प्रमुख कवि कौन कौन से हैं, तो बहुत सारे कवि हैं, आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है उत्तर देख लीजिए। मैंने आपको ऊपर चार बताए भी थे और भी बहुत सारे कवि हैं, याद रखेंगे। और ये क्वेश्चन आ जाएगा भैया रीत काल के किन्हीं चार विशेषताओं के बारे में बताइए, तो रीत काल की चार प्रमुख विशेषताएं पहले भैया श्रृंगार की जो प्रधानता यानी कि श्रृंगार रस की उसमें बहुत ज़्यादा सबसे ज़्यादा पहले इसका यूज किया जाता था। अलंकार का भी यूज किया जाता है, जब मुक्तक शैली उसका भी, और नारी का सही रूप में चित्रण किया जाता था, मतलब कि नारी से संबंधित पूरा चित्रण यानी कि रचनाओं को रचा जाता था, ठीक है। ये प्रमुख विशेषताएं रीतकाल की, ठीक है। अगला प्रश्न है कि रीतकाल के नामकरण पर प्रकाश डालिए, यानी कि जो रीतकाल नाम पड़ा ये कैसे पड़ा इसके बारे में थोड़ा बताइए। तो इस युग में यानी कि रीतकाल के कवियों की प्रवृत्ति रीत संबंधी कविताओं को लिखने में, ठीक है, लिखने में होने के कारण इस युग को रीतकाल के नाम से संबोधित किया जाता है, ठीक है।
किस लिए संबोधित किया जाता है कि जो रीत काल के कवि हैं, इनकी जो प्रवृत्ति है, ठीक है, इनकी जो रचनाएँ हैं, रीति है संबंधी जो कविताएँ हैं, जिन्होंने पुस्तक लिखी, रचनाएँ लिखी, को लिखने में होने के कारण रीत में होती हैं, ठीक है, इस वजह से प्रवृत्ति रीत होने के कारण इस युग की जो मतलब की रचनाएँ हैं, ठीक है, वो बहुत ही पॉपुलर होती हैं और बहुत ही रीत संबंधित होती हैं, इसलिए इसे रीत काल के नाम से संबोधित किया गया है, ठीक है। बाकी आप अपने अनुसार भी तैयार कर सकते हैं, मेरे अनुसार यही परिभाषा है, ओके। अगला क्वेश्चन ये भी महत्वपूर्ण ज़्यादातर प्रश्न में आ जाता है, मतलब ज़्यादातर जब परीक्षाएँ होती तो ये प्रश्न आ जाता है कि रीतबद्ध एवं रीतमुक्त काव्य यानी जो रचनाएँ हैं रीतमुक्त की और रीतबद्ध की, इसमें अंतर बताइए। तो आप लोग यहाँ पर पढ़ लीजिए। रीत काव्य की श्रेणी में रचनाएँ अवलोकनीय हैं जिनमें काव्य तत्वों के लक्षण एवं उदाहरण विद्यमान, यानी कि लक्षण भी होते हैं और उदाहरण भी साथ में होता है। और जो रीत मुक्त काव्य होते हैं इसके अंतर्गत वे रचनाएँ अवलोकनीय हैं जो साहित्य रूढ़ियों तथा मान्यताओं से मुक्त स्वतंत्र रचनाएं हैं, ठीक है, कुछ रचनाएं जो स्वतंत्र रचनाएं हैं, ठीक है। और इस प्रकार आप लिखेंगे, दोनों में सिंपल सा अंतर, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है लेकिन कई बार आया है, रिपीट हुआ, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है कि रीतकालीन कवियों ने किस धारा का अवगमन, मतलब ये कभी कदार आने वाला क्वेश्चन आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, अगला क्वेश्चन भी इग्नोर कर सकते हैं, और प्रमुख ध्येय क्या ये भी इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। और ये वाला पढ़ लीजिएंगे कि रीतकाल के नामकरण की विवेचना कीजिए, ये प्रश्न आ सकता है। तो इतिहासकारों ने रीतकाल को कई नाम दिए हैं। सर्वप्रथम मिश्र जो बंधु हैं इन्होंने अलंकृत का नाम दिया है कि भैया जो रीतकाल है वो अलंकृत के नाम से संबोधित किया है इन्होंने। और विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी ने इन्होंने श्रृंगार काल की संज्ञा दी है रीतकाल को। और डॉक्टर रसाल ने इस काल को इस कला का काल कहा है, जो डॉक्टर रसाल है इन्होंने इसे कला का काल कहा है, ठीक है। रीत काल का नाम आचार्य रामचंद्र शुक्ल का दिया हुआ है, जो आज जो आप लोग रीत काल के नाम पे जानते हैं, इसको आचार्य रामचंद्र जी ने इसकी नींव डाली है, इन्होंने इसको पुकारा है और जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुआ वो रीत काल ही हुआ है, ठीक है, इनके नाम से जो संबंधित था, ठीक है, रीत काल का नाम इन्होंने ही दिया है, ठीक है। और अन्य नामकरण भी किए गए हैं किंतु उनका अनुसरण नहीं किया गया है। आज हिंदी के सभी विद्वानों एवं आलोचकों उत्तर मध्यकाल को रीतकाल कहकर ही पुकारते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, मध्यकाल को रीतकाल कहकर ही पुकारते हैं, ठीक है। तो रीतकाल बहुत ही पॉपुलर हुआ और इन्होंने नींव डाली है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, जो कि बहुत प्रमुख कवि हैं, ठीक है, रीतकाल के। और पुष्टि मार्ग इतना महत्वपूर्ण क्वेश्चन नहीं, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ये क्वेश्चन कई बार परीक्षा में पूछा गया, इसको जरूर ध्यान रखेंगे, ठीक है। भारतीय सूफी प्राय कितने संप्रदाय में विभक्त है, तो याद रखेंगे पांच संप्रदाय में विभक्त है। पहला है चिश्ती, दूसरा है कादरी, तीसरा है सोहरावर्दी और चौथा है आपका नक्शबंदी और पांचवा है संतारी। ये क्वेश्चन कई बार रिपीट है, तो इसको बात ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है भैया कि कृष्ण काव्य शाखा का प्रवर्तक किसे माना जाता है। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, आप याद रखेंगे। कृष्ण काव्य जो है उस शाखा, ठीक है, उस ब्रांच का प्रवर्तक किसे माना जाता है, तो याद रखेंगे उसे कहा जाता है स्वामी वल्लभाचार्य, ठीक है। क्या कहा जाता है? स्वामी वल्लभाचार्य। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन याद रखेंगे, ओके।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया कृष्ण भक्त शाखा के काव्य में किस भाषा एवं छंद का प्रयोग किया गया, यानी कि जो कृष्ण भक्त शाखा है उसमें जो रचनाएं हैं उसमें भाषा कौन सी यूज हुई है और छंद कौन सा प्रयोग हुआ है। तो याद रखेंगे जो भाषा है वो भैया ब्रज भाषा यूज हुई है और जो छंद हुए हैं, ठीक है, वे गेय पदों का प्रयोग किया गया है। किन का? गेय के जो पद हैं उनका यूज किया गया है कृष्ण भक्ति शाखा की जितनी भी रचनाएं हैं उसमें ज़्यादातर, ठीक है। और अगला प्रश्न कह रहा भैया कि निर्गुण काव्य धारा या फिर निर्गुण धारा में सगुण धारा की दो समानताएं मतलब कि सिमिलैरिटी का उल्लेख कीजिए। तो ध्यान रखेंगे दोनों की भगवान के प्रति अनन्य भक्ति है, मतलब कि निर्गुण भक्त शाखा में और सगुण भक्ति शाखा में दोनों, दोनों जो शाखाएं हैं इनमें धारा हैं, ठीक है, इनमें भगवान के ही प्रति जो प्रेम का वर्णन किया गया है, ठीक है। और दूसरा है कि ढोंगों और तथा आबन, ठीक है, आडंबरों का दोनों शाखाओं के कवियों ने प्रबल विरोध किया है, ठीक है। कुछ आडंबर थे और कुछ ढोंग थे, ठीक है, उन सभी चीज़ का इन्होंने दोनों शाखा के जो कवि थे, चाहे निर्गुण के हों चाहे सगुण के हों, उन्होंने विरोध बराबर किया कि भैया ये जो फालतू के अफवाहें फैल रही, जो ढोंग आडंबरों हैं, इनका विरोध करते थे, ठीक है। तो ये दो समानताएं पाई गई हैं। अगला क्वेश्चन है भैया कि कृष्ण भक्त शाखा के ए, शाखा का प्रतिपाद्य विषय क्या है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है भैया क्या कह रहा है कि भैया प्रेम मार्गी शाखा के नामकरण के आधार क्या हैं, तो ये भी इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इसे भी इग्नोर कर सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग। बाकी क्वेश्चन है आप पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रीतबद्ध धारा के कुछ प्रमुख कवियों के नाम बताइए। तो रीतबद्ध धारा के कुछ प्रमुख कवि हैं जिनका नाम है केशवदास जी, चिंतामणि जी और सुरति मिश्र जी, श्रीपत जी और भिखारी दास जी, सोमनाथ जी, ठीक है। इसमें से जो आपको पॉसिबल हो सके तीन चार वो याद कर लेंगे, बाकी आपको ज़्यादा याद करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भैया रीत मुक्त धारा के सर्वप्रमुख कवि का क्या नाम, मतलब कि रीत मुक्त धारा के जो सबसे प्रमुख कवि हैं उनका क्या नाम है, तो उनका नाम है, याद रखेंगे, रेत मुक्त धारा के सर्वप्रमुख कवि हैं घनानंद जी। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन याद रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन बहुत ही हाई लेवल का प्रस्तुत होने जा रहा है कि अष्टछाप कवियों का नामोल्लेख कीजिए। आपने एक रचना अपनी होगी जिसका नाम है अष्टछाप, ठीक है। तो अष्टछाप बहुत ही पॉपुलर रचना है और बहुत ही पॉपुलर एक तरीके से क्वेश्चन भी है और एग्जाम में कई बार पूछा गया, तो इसके बारे में थोड़ा जानते हैं, ठीक है। आचार्य वल्लभ के पुत्र गोस्वामी विट्ठल नाथ ने वल्लभाचार्य के चार शिष्यों कुंभन दास, सूरदास और परमानंद दास, कृष्णदास तथा अन्य चार शिष्यों गोविंद स्वामी, नंददास, छित स्वामी एवं चतुर्भुज को लेकर अष्टछाप या अष्ट सखा का मंडल बनाया था। अष्टछाप कवियों में महात्मा सूरदास का प्रमुख स्थान है, यानी कि अष्टछाप की जो रचना है तो विट्ठल नाथ फिर इसकी हुई है, ठीक है, किससे हुई? गोस्वामी विट्ठल नाथ ने वल्लभाचार्य के चार शिष्यों को इसमें इंक्लूड किया और कुछ जो अन्य शिष्य थे उनको भी इंक्लूड किया है, ठीक है। इसलिए ये पूरा का पूरा अष्ट सखा या फिर अष्टछाप का मंडल बना। और अष्टछाप कवि में जो सबसे महात्मा जी हैं, जो सबसे पॉपुलर हुए हैं, जो महात्मा माना जा माना जाता है, वो सूरदास को प्रमुख स्थान दिया गया, ये क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है। तो ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण याद रखेंगे, हो सकता है क्वेश्चन आ जाए कि अष्टछाप के प्रमुख कवियों के नाम लिखें तो आप इसी तरह लिख देंगे, ठीक है, जो जो कवि हैं। अगला क्वेश्चन कि आधुनिक कविता की तीन विशेषताएं बताइए, यानी कि आधुनिक मतलब करंट की जो मतलब कि आधुनिक जो कविता है, ठीक है, उसकी विशेषताएं क्या क्या हैं, ये क्वेश्चन आ सकता है, तो ध्यान रखेंगे। आज की जो रचना है उसमें राष्ट्र प्रेम दिखता है, खड़ी बोली में काव्य रचनाएं होती हैं, यानी कि खड़ी बोली में जो रचनाएं होती हैं, कविताएं होती हैं, वो रची जाती हैं और उनका एक प्रतीक होता है, मतलब एक तरीके से वो किसी चीज़ को इंडिकेट करती हुई होती है, ठीक है, इसीलिए बोला जा रहा है प्रतीकात्मकता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया आधुनिक काल के प्रथम युग का क्या नाम है? आधुनिक काल के प्रथम युग का क्या नाम है? याद रखेंगे, आधुनिक काल के प्रथम युग का नाम भारतेंदु युग है। बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है। ओके, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतेंदु युग के प्रमुख दो कवियों के नाम लिखिए। तो भाई देख लीजिए यहाँ पर प्रताप नारायण बिष्ट जी हैं और भारतेंदु हरिश्चंद्र जी भी हैं, दो हैं प्रमुख कवि। अगला क्वेश्चन है कि भारतेंदु युग की कविता की विशेषताएं क्या हैं भैया, उसमें क्या विशेषता? तो उसमें कविता में राष्ट्रीयता यानी कि देश प्रेम यानी कि राष्ट्र यानी देश को लेकर उसमें रचनाएं रची गई हैं उसको देखते हुए, और ठीक है, एवं समर्पण आदि के संदेश निहित हैं, ठीक है। पहला तो कविता में राष्ट्रीयता, ठीक है, और दूसरा समन्वय एवं समर्पण आदि का संदेश निहित है भारतेंदु युग की जो भी रचनाएं हैं उसमें, ये मुख्य विशेषता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि द्विवेदी युग के दो प्रमुख कवि के नाम लिखिए। तो द्विवेदी युग के प्रमुख कवि हैं, ध्यान रखेंगे, अयोध्या सिंह उपाध्याय, इनको हरि औध की उपाधि मिली है, ठीक है। अयोध्या सिंह उपाध्याय पहले हैं और दूसरे हैं मैथिली शरण गुप्त, ठीक है। ये दो प्रमुख कवि हैं द्विवेदी युग के, ठीक है। ये क्वेश्चन के अनुसार उसका उत्तर। अगला क्वेश्चन भैया कह रहा है कि द्विवेदी युग के दो महाकाव्यों के नाम लिखिए। तो द्विवेदी युग के जो पॉपुलर महाकाव्य है, जो बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल मतलब कि ज़्यादा लोगों तक पहुँचे हैं, जिनके बारे में लोगों ने समझा है, पढ़ा है, वो नंबर एक पे है साकेत और नंबर दो पे है प्रिय प्रवासी। ये दो द्विवेदी युग के प्रमुख महाकाव्य हैं, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया द्विवेदी युग का प्रतिनिधित्व किस कवि ने किया है? तो द्विवेदी युग की जो स्टार्टिंग है वो किसके द्वारा की गई है? तो याद रखेंगे राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त ने द्विवेदी युग जो है इसका प्रतिनिधित्व किया था। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। द्विवेदी युग के प्रमुख कवियों के नाम देखिए प्रस्तुत है, मैथिली शरण गुप्त जी, अयोध्या सिंह उपाध्याय, राम नरेश, बहुत सारे कवि हैं, आप लोग पढ़ लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि द्विवेदी युग की जो रचनाएं थी, जो कविताएं थी, उनकी विशेषता क्या थी? तो आप लोग पढ़ लीजिए। वर्णन प्रधान अतीत गैरों का बखान था, आदर्शवादिता थी, देश प्रेम था। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आधुनिक कविता को कितने भागों में विभक्त किया गया? जो आधुनिक कविता है वो कितने भागों में विभक्त किया गया? तो याद रखेंगे पांच भागों में विभक्त किया गया। पहला है भारतीय युग, द्विवेदी युग, छायावादी, प्रगतिवादी युग और प्रगतिवादी एवं नई कविता। ये प्रमुख पांच भाग है जिनमें आधुनिक युग की जो रचनाएं, कविताएं, उनको विभक्त किया गया है। महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है भैया कि छायावादी काव्य की किन्हीं तीन विशेषताओं के नाम लिखिए। तो छायावाद की जो तीन विशेषताएं उसमें पहला है प्रेम एवं सौंदर्य का निरूपण किया, यानी कि प्रेम के बारे में और किसी चीज़ की सुंदरता के बारे में इसमें वर्णन किया गया है। वेदना एवं निराश की भावना को व्यक्त किया गया है। नारी के गरिमामय रूप का चित्रण किया गया है। तो ये तीन प्रमुख विशेषताएं हैं छायावादी, ठीक है, छायावादी काव्य की। ओके, अगला क्वेश्चन नई कविता पे जुड़ा आएगा कि नई कविता के प्रमुख कवि कौन कौन से, तो नई कविता के प्रमुख कवि हैं सच्चिदानंद जी हैं और सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य जी हैं, गजानंद एवं माधव मुक्तिबोध जी हैं और वीरेंद्र कुमार जैन जी हैं, भवानी प्रसाद मिश्र जी हैं, धर्मवीर भारती जी हैं। ये नई कविता के प्रमुख कवि हैं, ठीक है। जैसे कि आपने छायावादी पढ़ा है, आपने प्रगतिवादी युग पढ़ा है, इसी तरह नई कविता अभी है, ठीक है, युग एक तरीके से बोल सकते हैं, तो इसके कुछ प्रमुख कवि हैं, ठीक है, नई कविता युग के, ओके। और अगला क्वेश्चन भैया प्रस्तुत है कि समकालीन हिंदी कविता से क्या अभिप्राय है, तो स्वतंत्र, ठीक है, स्वतंत्रतोत्तर हिंदी कविता के लिए जो सर्वाधिक प्रचलित नाम है वो है समकालीन कविता। कुछ विचारकों समीक्षकों के अनुसार 1960 तक नई कविता मर चुकी थी और सन 1960 के बाद के युग को समा, ठीक है, समकालीन कविता नाम देते हैं। यानी कि कुछ समय के लिए ये एक नामो निशान हट गया था, लेकिन बाद में धीरे धीरे वो उभरी, ये क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि समकालीन कविता धारा के आगे बढ़ाने का मुख्य श्रेय किस कवि को जाता था, यानी कि जो कविता है इसको बढ़ाने का, यानी काव्य धारा जो है कविता, ठीक है, काव्य कविता जो होती है इसको जो बढ़ाने का मुख्य श्रेय किसी का जाता है, वो जाता है धूमिल जी को। इन्होंने कविता को बहुत ही काव्य धारा जो है कविता इसको बहुत आगे तक बढ़ाया है, ठीक है, मुख्य श्रेय इन्हीं को जाता है। तो इस प्रकार आपके परीक्षा में प्रश्न देखने को मिलेंगे। ये नहीं कह रहा हूँ मैं कि सारे के सारे यही प्रश्न आएंगे परीक्षा में, मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि साठ प्रश्न मैंने इस वीडियो में आपको बताए हैं, तो इसमें से करीब करीब सात से आठ प्रश्न जरूर आपको परीक्षा में देखने को मिलेंगे। तो सात से आठ प्रश्न का मतलब हो गया, अगर आपकी परीक्षा पचहत्तर नंबर की होती तो कम से कम इस वीडियो से आपको कम से कम, ठीक है, पच्चीस से पैंतीस नंबर की हेल्प जरूर मिलेगी सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो से, ठीक है। बस आपको समझना होगा, हो सकता है प्रश्न आपकी परीक्षा में इसी में से अति लघु उत्तरीय में आए, हो सकता है लघु उत्तरीय में आए, हो सकता है दीर्घ उत्तरीय में आए, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। बाकी हमने और भी महासंग्राम वीडियो डाल रखे हैं, उसको भी दे सकते हैं, और जो भी छात्र हमें मैसेज करेंगे उनको हम पूरी की पूरी पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे, और साथ साथ में हम आ, आ, आपको प्रीवियस यानी कि पिछले साल का जो मॉडल पेपर पूछा गया था, ठीक है, उसको भी हम आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करा देंगे, लेकिन जो छात्र हमें मैसेज करेंगे उन्हीं को, ठीक है। और बाकी आप एग्जाम की तैयारी करिए, हम आप लोगों के लिए पूरी तरह सपोर्टिव हैं। और भी कबीर दास, तुलसीदास जो अन्य कवि हैं उनसे भी क्वेश्चन आएंगे और व्याख्या करने के लिए भी आएगा, तो आप व्याख्या अच्छे से दीजिएगा, ठीक है। भले ही बना आप लोग बना बना के लिख दीजिएगा, लेकिन व्याख्या जरूर लिखिएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।